नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Abhyuday Classes UP पर। I hope आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल हो। जैसा कि आप सभी ने थंबनेल में देखा है, आज के इस वीडियो में हम लेसन प्लान यानी कि पाठ योजना, जो कि हमारा फर्स्ट वीडियो है और आगे और भी लेसन प्लान की वीडियो आने वाली है, लेकिन उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं, जिसमें आज का हमारा प्रकरण है राष्ट्रध्वज। सबसे पहले आप पाठ योजना लिखेंगे। यहाँ पर जैसे मैंने लिखा हुआ है पाठ योजना फर्स्ट है मेरा। फिर आप लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, फिर लिखेंगे विद्यालय का नाम, फिर बनाएंगे एक कॉलम जिसमें लिखेंगे दिनांक, कक्षा, विषय, कलांश तथा अवधि। विषय हमारा है नागरिक शास्त्र, जिसमें प्रकरण हमारा है राष्ट्रध्वज, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर लिखेंगे हम सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में हम लिखेंगे छात्रों में नागरिक शास्त्र विषय के प्रति रुचि उत्पन्न कराना, छात्रों को नागरिक शास्त्र की उपयोगिता एवं व्यापकता से परिचित कराना। तीसरा है हमारा छात्रों को स्वतंत्र विचार एवं निर्णय के लिए प्रोत्साहित करना तथा फोर्थ पॉइंट छात्रों में आदर्श नागरिकता के गुणों का विकास करना, छात्रों में आत्मविश्वास, उत्तरदायित्व और परस्पर सहयोग की भावना का विकास करना। तथा सिक्स पॉइंट है हमारा छात्रों को उनके अधिकारों एवं कर्तव्यों से परिचित कराना, छात्रों को अपने देश की शासन व्यवस्था से परिचित कराना तथा छात्रों को सरकार के स्वरूप से परिचित कराना एवं इस योग्य बनाना कि वह प्रजातंत्र के संचालन में अपना सक्रिय एवं सकारात्मक योगदान दे सकें। तथा नाइन पॉइंट है हमारा छात्रों में तर्क शक्ति एवं निर्णय करने की क्षमता का विकास करते हुए उनके दृष्टिकोण को वैज्ञानिक एवं वस्तुनिष्ठ बनाना। तथा लास्ट पॉइंट है हमारा छात्रों में राष्ट्रीयता के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीयता एवं विश्व बंधुत्व की भावना का विकास कराना। ओके, इतना क्लियर है। ये जैसे कि हमारा पाठ्य योजना फर्स्ट है तो इसमें हम इतना सामान्य उद्देश्य ऐसे टेन पॉइंट में करके लिखे हैं और आगे आप जितना भी पाठ्य योजना लिखेंगे, जैसे पाठ्य योजना सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, जो भी आप लिखेंगे पाठ्य योजना जितना भी लिखेंगे उसमें आप सामान्य उद्देश्य इतना लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप लिखेंगे पूर्ववत। ओके, अब चलिए आगे देखते हैं हम अनुदेशात्मक उद्देश्य। अनुदेशात्मक उद्देश्य में लिखेंगे हम ज्ञानात्मक, जिसमें लिखेंगे छात्र राष्ट्रध्वज के बारे में बता सकेंगे। सेकेंड पॉइंट, छात्र राष्ट्रध्वज में रंगों का क्रम तथा उसकी संख्या बता सकेंगे। ओके, अब हम लिखेंगे बोधात्मक, जिसमें हम लिखेंगे छात्र राष्ट्रध्वज एवं अन्य ध्वज में अंतर बता सकेंगे तथा छात्र राष्ट्रध्वज में रंगों की विशेषता बता सकेंगे। फिर हमारा हेडिंग होगा क्रियात्मक, जिसमें हम लिखेंगे छात्र राष्ट्रध्वज का चित्र बना सकेंगे तथा सेकेंड पॉइंट छात्र राष्ट्रध्वज के नियम का पालन कर सकेंगे। ओके, इतना क्लियर है। अब हमारा अगला पॉइंट जो होगा सहायक सामग्री, उसमें हम लिखेंगे झंडा का या तिरंगा का चित्र। हमारा जो सहायक सामग्री होगा उसमें तिरंगा का चित्र लिखेंगे। ठीक है, अब आगे देखते हैं हमारा इसके आगे हम हेडिंग डालेंगे पूर्व ज्ञान, जिसमें हम लिखेंगे छात्र हमारे देश में मनाए जाने वाले पर्वों से परिचित हैं। ओके, अब हम लिखेंगे प्रस्तावना प्रश्न, जिसमें हम कॉलम बनाएंगे क्रम संख्या, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका कथन या छात्र या छात्रा कथन। ठीक, ऐसे आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसमें हम लिखेंगे हमारे देश का नाम क्या है, जो आप बच्चों से क्वेश्चन करेंगे वो छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे। ठीक है, जिसका आंसर छात्र या छात्रा द्वारा दिया जाएगा तो वो हम लिखेंगे छात्र या छात्रा कथन वाले कॉलम में, तो उसमें हम लिखेंगे भारत। ओके, अब हमारा सेकेंड पॉइंट जो है, भारत में मनाए जाने वाले राष्ट्र पर्व कौन-कौन से हैं, छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे दो अक्टूबर स्वतंत्रता दिवस तथा गणतंत्र दिवस। ओके, फिर हमारा क्वेश्चन जो होगा, राष्ट्र पर्वों पर कौन सा ध्वज फहराया जाता है, उसमें छात्र या छात्रा कथन होगा राष्ट्र ध्वज। फिर छात्राध्यापक कथन में हम लिखेंगे राष्ट्रध्वज के बारे में आप क्या जानते हैं, जिसमें छात्र या छात्रा कथन में हो जाएगा समस्यात्मक या मौन। ओके, फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब हमारा हेडिंग जो होगा उद्देश्य कथन, उसमें हम लिखेंगे अतः आज हम भारत के राष्ट्रध्वज के बारे में अध्ययन करेंगे। ओके, इतना क्लियर है। अब चलिए आगे देखते हैं हम प्रस्तुतिकरण। अब हम हेडिंग डालेंगे प्रस्तुतिकरण। ओके, उसमें हम कॉलम बनाएंगे जिसमें लिखेंगे क्रम संख्या, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका कथन तथा छात्र या छात्रा कथन, और लास्ट में लिखेंगे हम श्यामपट्ट कार्य। ठीक, अब हमारा जो पहला शिक्षण बिंदु है वो है राष्ट्रध्वज की संरचना। ओके, इसमें हमारा जो पहला क्वेश्चन होगा वह होगा राष्ट्रध्वज में कितने रंग हैं, लिखेंगे छात्र या छात्रा कथन में तीन रंग। ओके, उसके बाद हमारा क्वेश्चन होगा छात्राध्यापक कथन या छात्राध्यापिका कथन में कि राष्ट्रध्वज में रंगों का क्रम क्या होता है। छात्र कथन में लिखेंगे सबसे ऊपर केसरिया, बीच में सफ़ेद तथा नीचे हरा। ओके, उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन जो होगा राष्ट्रध्वज में बने चक्र में कितनी तिल्लियाँ होती हैं, छात्र या छात्रा कथन में मौन या समस्यात्मक लिखेंगे। फिर हमारा स्पष्टीकरण होगा, स्पष्टीकरण आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, और ये श्यामपट्ट कार्य में हम वही लिखेंगे जो हम श्यामपट्ट पर कार्य करते हैं, जैसे केसरिया हो गया, सफ़ेद हो गया, हरा हो गया। ओके, श्यामपट्ट कार्य में आप ऐसे लिखेंगे तथा स्पष्टीकरण ये लिख देंगे। हमारे देश के राष्ट्रध्वज में तीन रंग क्रमशः केसरिया, सफ़ेद एवं हरा रंग है, इसलिए इसे तिरंगा भी कहते हैं। सफ़ेद रंग के बीच में चक्र बना होता है जिसमें चौबीस तिल्लियाँ होती हैं। यह चक्र नीले रंग का होता है। ओके, आप ऐसे स्पष्टीकरण लिख देंगे। उसके बाद जो हमारा सेकेंड शिक्षण बिंदु होगा उस पर हम देखते हैं, चर्चा करते हैं। सेकेंड शिक्षण बिंदु हमारा देखते हैं रंगों की विशेषताएं, जिसमें हमारा क्वेश्चन होगा छात्र या छात्राध्यापिका कथन में कि तिरंगे के तीनों रंग किसके किसके प्रतीक हैं। छात्र या छात्रा कथन होगा मौन या समस्यात्मक, और श्यामपट्ट कार्य वही होगा जो आप श्यामपट्ट पर कार्य करते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है क्रमशः केसरिया बलिदान का, सफ़ेद शांति का तथा हरा हरियाली का। ओके, आप वो श्यामपट्ट कार्य पर लिखेंगे तथा स्पष्टीकरण में लिखेंगे राष्ट्रध्वज में केसरिया रंग बलिदान का प्रतीक है, सफ़ेद रंग शांति का और हरा रंग हमारी धरती की हरियाली दर्शाता है। ओके, चक्र उन्नति की ओर अग्रसर होने का प्रतीक है। आप ये स्पष्टीकरण में लिखेंगे जो स्पष्ट किए रहते हैं। ओके, अब आगे देखते हैं हमारा जो थर्ड पॉइंट है या थर्ड शिक्षण बिंदु है राष्ट्रध्वज संबंधी नियम। उसमें हमारा क्वेश्चन होगा छात्राध्यापक कथन या छात्राध्यापिका कथन में राष्ट्रध्वज संबंधी क्या नियम है। छात्र या छात्रा कथन मौन और श्यामपट्ट कार्य वही होगा जो आप श्यामपट्ट पर कर चुके हैं, जैसा कि अभी हमने आगे समझा। स्पष्टीकरण में आप लिखेंगे ध्वज फटा पुराना या खराब रंगों वाला न हो, ध्वज में हमेशा केसरिया रंग ऊपर रहे, सूर्यास्त से पूर्व ध्वज को उतार लें, इसे निजी वाहनों पर तथा परिधान के रूप में कमर के नीचे या अधोवस्त्र के रूप में इस्तेमाल न करें। यह हमारा स्पष्टीकरण हो जाएगा। अब हमारा फोर्थ पॉइंट हम लिखेंगे या फोर्थ शिक्षण बिंदु में लिखेंगे राष्ट्रगान। उसमें हमारा जो छात्राध्यापक कथन या छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे ध्वज फहराने के बाद हम क्या गाते हैं। छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे राष्ट्रगान। फिर हमारा क्वेश्चन होगा राष्ट्रगान के रचयिता कौन है। छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे मौन या समस्यात्मक। ठीक, फिर हम लिखेंगे स्पष्टीकरण। उसमें हम लिखेंगे राष्ट्रीय पर्वों पर ध्वज फहराने के बाद सावधान की मुद्रा में खड़े होकर निश्चित लय एवं स्वर में राष्ट्रगान गाते हैं। इसके लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। राष्ट्रगान गाने में बावन सेकेंड का समय लगता है। ठीक, और श्यामपट्ट कार्य में हम लिखेंगे गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर तथा बावन सेकेंड। ओके, इतना क्लियर है, इतना समझ में आ गया? I hope इतना आपको समझ में आया और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि आगे जितनी भी लेसन प्लान की वीडियो आए वो आप तक समय तक पहुँचे। ओके, अब चलिए आगे हम देखते हैं। आगे हमारा जो पॉइंट होगा या आगे हम जो हेडिंग डालेंगे वो लिखेंगे मूल्यांकन प्रश्न या मूल्यांकन का प्रश्न। उसमें हम लिखेंगे राष्ट्रध्वज को तिरंगा क्यों कहते हैं। सेकेंड हो जाएगा हमारा राष्ट्रगान के रचयिता कौन है। थर्ड राष्ट्रगान की लंबाई चौड़ाई का अनुपात क्या है तथा फोर्थ राष्ट्रगान की अवधि कितनी होती है। ओके, ये हमारे हो जाएंगे पूरे मूल्यांकन के प्रश्न में ये हम लिखेंगे।
ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आराम से लिखिएगा। ठीक है, उसके बाद हम लिखेंगे गृह कार्य। उसमें हम लिखेंगे सभी छात्र या छात्राएं राष्ट्रध्वज पर सचित्र लेख लिखकर लाएंगे। ठीक है, इतना समझ में आ गया? I hope इतना आपको क्लियर होगा। तो गाइज ये था हमारा पहला लेसन प्लान का वीडियो, और आपके सपोर्ट से आगे और भी लेसन प्लान की वीडियो आने वाली है। उसके पहले आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा Abhyuday Classes UP को। तो please subscribe Abhyuday Classes UP and like और शेयर करना न भूलें। Thank you.